Hello foodies, कैसे हैं आप सभी? मैं हूं khushboo, वेलकम है आप सभी का display recipes में। तो आज मैं आप सभी के साथ imli की खट्टी मीठी बहुत ही टेस्टी चटनी की recipe शेयर करने वाली हूं। इसे बनाना बहुत ही आसान है, बहुत ही कम समय में ये बन जाती है। साथ ही हम इसे एक से दो मंथ के लिए स्टोर भी कर सकते हैं फ्रिज में। और इस चटनी को आप दही भल्ले, पानी पूरी, चाट, भेल किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं, ये बहुत ही टेस्टी लगती है। तो चलिए शुरू करते हैं हमारे आज की चटनी की recipe. और अगर recipe पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। imli ki chatni बनाने के लिए सबसे पहले हमें यहाँ imli लेनी है। तो यहाँ मैंने ली है ये 50 ग्राम imli, इसमें कोई भी बीज वगैरह नहीं है। तो अगर आप बीज वाली imli ले रहे हों तो पहले उसके बीजों को हटा दीजिएगा और उसके बाद आपको 50 ग्राम ये imli लेनी है। तो इस imli को मैंने इस तरीके से टुकड़ों में तोड़ लिया है, ये एकदम पैक थी पैकेट में। अब इसे हम एक बर्तन में डाल लेंगे। तो यहाँ मैंने इस कढ़ाई में डाल लिया है और अब इसके बाद हम इसके ऊपर डालेंगे पानी। तो यहाँ हमें गर्म पानी डालना है। तो लगभग 300 एम एल मैं यहाँ पानी डाल रही हूँ। आप चाहें तो थोड़ा सा कम या ज़्यादा पानी भी इसमें डाल सकते हैं। तो यहाँ अगर आपके पास टाइम हो तो आप इसे दो घंटे के लिए छोड़ दीजिएगा, लेकिन अगर आपके पास टाइम ना हो तो आप इसे 20 मिनट के लिए हल्का सॉफ्ट होने तक के लिए छोड़ सकते हैं। तो यहाँ देखिए मैंने इसको ढक दिया था और 20 मिनट के लिए छोड़ दिया था। अब इसके बाद जो हमारी imli है उसे हम चेक कर लेंगे। तो ये जो हमारी imli है वो पहले से थोड़ी सी सॉफ्ट हो चुकी है। तो इस imli को मैं हाथ से इस तरीके से मसल के देखूंगी। तो ये देखिए बिल्कुल ये पहले बहुत हार्ड थी और ये देखिए अब हल्की हल्की ये पानी में भी घुलने लगी है, मतलब हल्की सॉफ्ट हो चुकी है। अगर टाइम हो तो आप दो घंटे के लिए छोड़ेंगे तो ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगी, लेकिन अगर टाइम ना हो तो मेरी तरह ये गैस पे चढ़ा देंगे हम इसे मीडियम फ्लेम पर और हम इसे पकाएंगे। हमें इस एक तरीके से हमें इसे अच्छे से बॉईल करना है। तो ये देखिए हल्का हल्का सा उबाल इसमें आने लगा है ना, तो हमें इसे अच्छे से उबाल आने तक का और अच्छे से सॉफ्ट होने तक का इसे पकाना है। तो यहाँ हल्का हल्का उबाल आने लगा है और ऐसे ही मीडियम फ्लेम पर और पकाएंगे। तो ये देखिए इसमें अच्छा सा उबाल आने लगा है और जो हमारी इमलियाँ है ना वो भी काफ़ी सॉफ्ट हो चुकी होगी। तो हम इसे चेक कर लेंगे। तो ये देखिए स्पैचुला में स्पून से इस तरीके से imli को तोड़ कर देख रही हूँ ना, काफ़ी गर्म है इसलिए, तो ये अच्छे से मिक्स हो रही है। तो मतलब जो हमारी imli है वो अच्छे से फूलने लगी है। तो हम इसे थोड़ी देर के लिए और पका लेंगे जब तक कि ये अच्छे से नहीं फूल जाती। तो ये देखिए हमारी जो imli है वो कितने अच्छे से फूल चुकी है। इसका पानी जो था वो भी कम हो चुका है और आप देख सकते हैं imli बहुत ही अच्छे से फूल चुकी है। तो अब गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इस imli के मिक्सचर को ठंडा होने के लिए रख देंगे। उसके बाद हमें लेना है यहाँ गुड़। तो इस गुड़ को मैंने लिया है यहाँ 50 ग्राम गुड़ और इसे छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे। और उसके बाद हमारी imli के मिक्सचर को चेक कर लेंगे। जो हमारी imli का मिक्सचर है बहुत ही जल्दी ठंडा हो जाता है। तो ये देखिए मिक्सचर ऑल हो चुका है। तो अब हम लेंगे ग्राइंडर जार और इस जार में डाल देंगे हमारी ये सारी imli का पल्प, क्योंकि हमें इसका स्मूथ पेस्ट चाहिए तो उसके लिए हम इससे पीस लेंगे। और जो कढ़ाई में थोड़ी बहुत imli लगी हुई थी तो इसमें भी हम थोड़ा सा पानी डाल के इस तरीके से चला करके इसी में डाल देंगे। इससे जो हमारी imli है ना वो अच्छे से स्मूथ पिस जाएगी ईजीली। इसका ढक्कन लगा के मैं चर्न कर लूँगी थोड़ी सी देर के लिए।
तो ये देखिए मैंने इसे चर्न कर लिया है और जो हमारी imli है ना वो अच्छे से ग्राइंड हो चुकी है। मतलब इसका जो मिक्सचर है काफ़ी स्मूथ हो चुका है, लेकिन इसमें काफ़ी सारे अभी भी रेशे और छिलके वगैरह जो होते हैं ना वो हैं। तो इसे हमें एकदम स्मूथ चाहिए, तो उसके लिए मैं यहाँ लूँगी एक बॉल और बॉल के ऊपर रखेंगे हम स्टेनर। बोल के ऊपर मैंने स्टेनर रखी है। अब इसमें थोड़ा थोड़ा सा हम ये imli का पल्प डालते जाएंगे और स्पून से इस तरीके से चलाते जाएंगे, जिससे कि जो हमारा स्मूथ पल्प है ना वो बॉल में आ जाए। और जो स्टेनर में आप देख सकते हैं ये इस तरीके के रेशे नुमा जो भी इसमें रहते हैं ना छिलके और रेशे, वो सब अलग हो जाते हैं। तो ये हमारे स्मूथ पेस्ट हमें मिल चुका है। अब इसके बाद हम लेंगे एक कढ़ाई, इसे गैस पर रखेंगे, गैस का फ्लेम ऑन कर देंगे, मीडियम कर देंगे फ्लेम। और अब इसमें डाल देंगे cooking ऑयल। तो यहाँ डेढ़ से दो बड़ा चम्मच हम इसमें cooking ऑयल डाल देंगे, इसे मीडियम फ्लेम पर गर्म कर लेंगे। जब ये हल्का गर्म हो जाएगा तब हम इसमें डाल देंगे ज़ीरा। तो मैंने यहाँ आधा छोटा चम्मच मीन्स हाफ टी स्पून ज़ीरा डाल दिया है। एक चौथाई चम्मच हम डालेंगे इसमें हींग। दोनों चीज़ों को अच्छे से भून लेंगे और उसके बाद हम इसमें डाल देंगे हमारा imli का पल्प। तो यहाँ देखिए मैंने imli का सारा पल्प डाल दिया है और आप देख सकते हैं जो पल्प है ना हमारा वो बहुत ज़्यादा पतला नहीं है। तो यहाँ पर आप पानी अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। तो यहाँ जो imli का पल्प है ना वो गाढ़ा भी हो सकता है, पतला भी हो सकता है। तो आप इसे पका देंगे अच्छा सा बॉईल आने तक। तो ये देखिए जो हमारा imli के पल्प का मिक्सचर है कितने अच्छे से बॉईल हो रहा है, आप देख सकते हैं। तो इसे इसी तरीके से हमें पका लेना है थोड़ी देर के लिए और, और अब हम इसमें डाल देंगे हमारा गुड़। तो यहाँ पचास ग्राम गुड़ मैंने लिया था, इसे इस तरीके से टुकड़ों में डाला है काट करके, इससे ये ईजीली जल्दी से मेल्ट हो जाएगा। आप चाहें तो बड़े बड़े टुकड़े भी डाल सकते हैं, लेकिन उसे बस मेल्ट होने में थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो अब ये जो हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है और गुड़ और imli है उसमें अच्छे से पक चुके हैं। अब हम इसमें फ्लेवर ऐड करेंगे। तो यहाँ मैं डाल रही हूँ आधा छोटा चम्मच नमक। तो नॉर्मल Salt जो हम रेगुलरली घर में यूज़ करते हैं वही वाला मैं डाल रही हूँ इसमें आधा छोटा चम्मच। उसके बाद आधा छोटा चम्मच हम इसमें डाल देंगे rad chilly पाउडर और उसके बाद हम इसमें डाल देंगे आधा छोटा चम्मच ही काला नमक। अब इसके बाद हमें डालना है भुने हुए ज़ीरे का पाउडर। तो ये तीन चौथाई चम्मच डाल दूँगी मैं। और यहाँ हमें डाला है सौंठ का पाउडर, जिसे आप जिंजर पाउडर, अदरक का पाउडर भी कह सकते हैं। ये भी हमें डालना है तीन चौथाई चम्मच, मतलब आधा छोटा चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा। और इन सभी चीज़ों को हम इस चटनी में मिक्स कर लेंगे। तो ये जो सौंठ का पाउडर है आप इसे बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा, इससे बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आता है। और अब इसके बाद हम इसमें डाल देंगे शुगर। तो यहाँ दो बड़ा चम्मच हमें शुगर डालनी है, मीन शक्कर डालनी है। तो शक्कर डालने से ये आप सोचें कि जो हमारी चटनी है बहुत ज़्यादा मीठी हो जाएगी, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। लेकिन जो हमने इसे में गुड़ डाला है, गुड़ का जो मिठास है, imli की जो खटास है और जो बाकी के मसाले हमने मिलाए ना, उनको बैलेंस करेगी हमारी ये शक्कर। अगर आप इसमें शुगर ये शक्कर नहीं डालेंगे तो क्या होगा कि उसमें गुड़ का, स्पेशली गुड़ का टेस्ट आएगा जो बहुत से लोगों को नहीं पसंद होता है। तो यहाँ हम दो चम्मच शुगर डाल देंगे ना, उससे ये सब कुछ बैलेंस हो जाएगा और बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आ जाएगा। तो यहाँ शुगर डाल करके मैंने इसे अच्छे से मेल्ट कर ली है। और जो हमारी imli ki chatni है ना इसे हम आधे से एक मिनट के लिए और पका लेंगे। और ये देखिए हमारी imli ki chatni लगभग बन के रेडी हो चुकी है। जिस कंसिस्टेंसी में आपको पसंद हो उसी टाइम आप गैस का फ्लेम ऑफ कर दीजिए। और ध्यान रखिएगा ठंडे होने के बाद ये और ज़्यादा थिक होती है, तो आपको जिस कंसिस्टेंसी में चाहिए उससे पहले आप गैस का फ्लेम ऑफ करके इसे ठंडा कर लीजिए। तो यहाँ देखिए मैंने इसे अच्छे से पका लिया है, गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है। और उसके बाद आप देख सकते हैं कि जो हमारी imli ki chatni है बहुत ही टेस्टी, एकदम गाढ़ी गाढ़ी चटनी ही मुझे चाहिए थी और मैंने वैसी ही बनाई है। तो आप देख सकते हैं कितनी टेस्टी हमारी चटनी बन के रेडी हो चुकी है। तो आप भी इस recipe को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अगर आपको ये recipe पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, channel को SUBSCRIBE कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो मिलते हैं अगली ऐसी वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye, take care and thanks for watching.